सरकार के साथ किसानों की नौवें दौर की बातचीत भी बेनतीजा रही। चवालीस दिन से आंदोलन कर रहे किसानों ने आज की बैठक में तल्ख रुख अपनाया है। बैठक में किसान नेताओं ने पोस्टर भी लगाए, जिन पर गुरुमुखी में लिखा था, मरेंगे या जीतेंगे। बैठक के बाद भी किसान अपनी बात पर कायम रहे। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भी माना कि अभी भी 50 फ़ीसदी मुद्दों पर मामला अटका हुआ है, इसलिए अगली बैठक 15 जनवरी को करने का फैसला लिया गया है। बता दें कि इस दौरान भारतीय किसान यूनियन के नेता बलबीर सिंह राजेवाल ने सरकार से कहा कि लोगों की बात कम सुनी जाती है, आप जिद पर अड़े हुए हैं, आप अपने अपने सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी को लगा देंगे, वे कोई ना कोई लॉजिक देते रहेंगे, हमारे पास भी लिस्ट है, फिर भी आपका फैसला है क्योंकि आप सरकार हैं। लोगों की बात शायद कम सुनी जाती है, जिसके पास ताकत है उसकी बात ज्यादा होती है। इतने दिनों से बार बार इतनी चर्चा हो रही है, ऐसा लगता है कि इस बात को निपटाने का आपका मन नहीं है, तो समय क्यों बर्बाद किया जा रहा है? साफ साफ जवाब लिखकर दे दीजिए, हम चले जाएंगे। वही बैठक में ऑल इंडिया किसान सभा के जनरल सेक्रेटरी हन्नान मुल्ला ने कहा कि हमने कह दिया है कि कानून वापसी के अलावा कुछ भी मंजूर नहीं, हम किसी कोर्ट में नहीं जाएंगे, कानून वापस लो, नहीं तो हमारी लड़ाई चलती रहेगी, लड़ेंगे नहीं तो मरेंगे। योजना के मुताबिक 26 जनवरी की परेड भी निकालेंगे। बता दें कि इस दौरान भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा कि तारीख पर तारीख चल रही है। बैठक में सभी किसान नेताओं ने एक आवाज में बिल रद्द करने की मांग की। हम चाहते हैं बिल वापस हो, लेकिन सरकार चाहती है कि संशोधन हो। सरकार ने हमारी बात नहीं मानी तो हमने भी सरकार की बात नहीं मानी। किसान नेताओं ने कहा कि कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कृषि कानूनों को वापस लेने की किसानों की मांग को एक बार फिर ठुकरा दिया है। उन्होंने कहा कि हम राजनीतिक दल नहीं हैं, कानून वापसी करें तभी घर वापसी होगी। हालांकि कृषि मंत्री उन्हें समझाते रहे कि लोकतंत्र में हर समस्या का समाधान चर्चा से होता है। बता दें कि अभी भी किसानों के चार मुद्दों में से दो पर बात अटकी हुई है। पहला, सरकार कृषि कानूनों को वापस ले। दूसरा, सरकार ये लीगल गारंटी दे कि वह मिनिमम सपोर्ट प्राइस जारी रखेगी। तीसरा, बिजली विधेयक वापस लिया जाएगा। चौथा, पराली जलाने पर सजा का प्रावधान वापस लिया जाए। बता दें कि बिजली विधेयक और पराली के मुद्दे पर सरकार सातवें दौर की बातचीत में ही किसानों को भरोसा दे चुकी है। वहीं डेरा नानकसर के मुखी बाबा लखा सिंह ने कृषि मंत्री तोमर से गुरुवार को एक मीडिएटर के तौर पर मुलाकात की। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय मंत्री ने बाबा लखा सिंह को बताया कि सरकार अब एक प्रस्ताव तैयार कर रही है, जिसमें राज्य सरकारों को कृषि कानून लागू करने या ना करने की छूट दी जाएगी।
डेरा नानकसर भी किसान आंदोलन में शामिल हैं। बाबा लखा सिंह ने बताया कि करीब पौने दो घंटे हुई चर्चा में मैंने कृषि मंत्री से सवाल पूछा कि अगर आपकी बात किसी नतीजे पर खत्म नहीं होती तो क्या उन राज्यों को कानून से बाहर रख सकते हैं जिनमें काफी विरोध है। इस पर तोमर ने सहमति जताई। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर किसानों से बात करने को तैयार हैं। जो राज्य कानून को लागू करना चाहे वे करें और जो नहीं करना चाहे वे ना करें। कृषि मंत्री ने कहा कि शुक्रवार की बैठक में ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं आया। ऐसा प्रस्ताव किसान यूनियन की तरफ से आना चाहिए। हमने किसी को सीधा अप्रोच नहीं किया है। बाबा लखा सिंह के मन में दर्द था कि किसान आंदोलन कर रहे हैं, इसलिए समाधान निकलना चाहिए। हमारे बीच बातचीत हुई, हमने कानूनी पक्ष उन्हें बताया।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.